नमस्कार, news चौबीस देख रहे हैं आप, मैं हूं आशुकेश तिवारी, मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप news twenty four का खास कार्यक्रम देख रहे हैं चौबीस की रेस बताएंगे सुकेश। आज चौबीस की रेस में बात होगी uttar pradesh को लेके और खासकर Amethi और Rae Bareli को लेके। चुनाव नजदीक आ रहे हैं, Amethi Rae Bareli यूपी में भी चुनाव होना है और आपको बता दें नामांकन की आखिरी तारीख you Amethi और Rae Bareli में छब्बीस अप्रैल है। इससे पहले और अभी तक इन दोनों सीटों पे दुविधा और क्वेश्चन मार्क बना हुआ कि आखिर यहाँ से कौन चुनाव लड़ने वाला है। क्या Rahul Gandhi Amethi आएंगे वापस, क्या Rae Bareli से Priyanka Gandhi चुनाव लड़ेंगी? इसी सवाल का जवाब ढूंढेंगे। सर, कब तक इन सीटों पे नामों का ऐलान होगा और या क्या यहाँ पे गांधी परिवार ही वापस लौटने वाला है इन दोनों सीटों पे?
देखिए, बहुत चर्चा है इन दोनों सीटों को लेके, स्वाभाविक तौर पे चर्चा होगी क्योंकि ये नेहरू गांधी परिवार की सीट रही है। पिछली बार Rahul Gandhi यहां से चुनाव हार गए थे और बहुत मांग है
जी
इंडिया गठबंधन की तरफ से कि Rahul Gandhi को Amethi से लड़ना चाहिए। हाल के दिनों में एक बैठक ऐसी हुई समाजवादी पार्टी और Congress की कोऑर्डिनेशन के लिए, जिसमें Akhilesh Yadav भी थे, Avinash Pandey जो प्रभारी हैं वो भी थे, जो विधायक दल की नेता हैं Congress की वो भी थी, प्रमोद तिवारी की बेटी हैं वो।
हम्म हम्म
Akhilesh Yadav ने कहा कि Amethi और Rae Bareli ये सीटें गांधी परिवार को लड़नी चाहिए। ये मैसेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी
तो सीधे खबर पे आते हैं। मेरी जो जानकारी है, Amethi से Rahul Gandhi चुनाव लड़ रहे हैं। उसके पीछे वजह क्या है अभी तक इसका खुलासा नहीं हुआ है, इसको सार्वजनिक नहीं किया गया है, लेकिन आप कुछ कहते हैं, मुझे लगता है कि Amethi से Rahul Gandhi चुनाव लड़ेंगे।
मतलब लगभग लगभग नाम तय।
उसके पीछे मैं वजह देखता हूं। हाल के दिनों में जब से गारंटी कार्ड Congress का आया है तो उसको वितरित करने का काम शुरू हुआ।
हम्म जी।
मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो उन्होंने उसकी शुरुआत की। जो मेरी जानकारी है, पिछले पांच सात दिनों से Amethi में ये गारंटी कार्ड बांटे जा रहे हैं और मेरी जानकारी से के मुताबिक ये कार्ड वितरण, गारंटी कार्ड जो Congress का है, उसके वितरण की शुरुआत हुई है सुजानपुर से। सुजानपुर Amethi का एक गांव है। ये वो गांव है जिसको आदर्श ग्राम योजना के तहत Smriti Irani ने गोद लिया था।
हम्म
उस गांव से Congress द्वारा इस गारंटी कार्ड का के वितरण की शुरुआत करना इस बात की तरफ इशारा करता है कि Amethi से Rahul Gandhi चुनाव लड़ने वाले हैं। जो इंटरनल ऑडिटिंग की एक व्यवस्था आज की दिन तारीख में शुरू हुई है, रिसर्च करके सर्वे करके कि कहां खड़े हैं, वो भी अंदर अंदर चल रही है, ऐसी जानकारी मिली है।
हम्म
लेकिन जो मुख्य कार्यकर्ता है उनको इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि Rahul Gandhi Amethi से चुनाव लड़ेंगे और इसलिए वहां का संगठन बहुत ही एक्टिवली जुड़ गया है, इन्वॉल्व कर लिया गया है Amethi में,
हम्म
क्योंकि वायनाड से पर्चा भरने के बाद यह कहा गया कि Rahul Gandhi भाग खड़े हुए, वो नहीं लड़ रहे Amethi.
हम्म
तो यह तय पाया गया कि Amethi से Rahul Gandhi का लड़ना जरूरी है और इसीलिए इस पे सारा काम शुरू हुआ है।
जी।
तो एक खबर मैंने आपको दे दी, Amethi, Amethi से क्यों, Amethi से कैसे, कैसे इस बात की जानकारी मिल रही है या संकेत मिल रहे हैं कि लड़ेंगे, तो मैंने आपको बता दिया कि सुजानपुर जो आदर्श ग्राम योजना के तहत Smriti Irani ने, दोहरा रहा हूं, जो गांव गोद लिया था, वहां से इस गारंटी कार्ड वितरण की शुरुआत हुई। अब आ जाइए Rae Bareli.
जी।
Rae Bareli से Priyanka Gandhi ने अभी तक मन नहीं बनाया है कि वो चुनाव लड़ेंगी, लेकिन वो नेचुरली वहां की एक कॉन्टेंडर हैं और Congress पार्टी खासतौर पे गांधी परिवार इसको लेकर दुविधा में है कि वो सीट क्या छोड़ी जाए, क्या गांधी परिवार का कोई करीबी लड़े। यह फैसला गांधी परिवार पे छोड़ दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि बेस्ट बेट यह होगा कि फ्रंट फुट फॉरवर्ड खेलना चाहिए। गांधी परिवार पहले भी मां और बेटे लड़ते रहे हैं तो भाई बहन भी लड़ सकते हैं, तो Rae Bareli से वो लड़ने का मन बना सकती है, ऐसा ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं Rae Bareli में, जबकि संगठन बहुत स्ट्रांग नहीं है।
जी
वो किसके खिलाफ लड़ेंगी ये भी तय नहीं है। bjp ने भी वहां कैंडिडेट अभी तक घोषित नहीं किए हैं। वो Congress के कैंडिडेचर के घोष की घोषणा का इंतजार कर रहे हैं कि वहां से किसको चुनाव लड़ाया जाए।
इंतजार कर रहे
तो Amethi और Rae Bareli, यहां दोनों जगह से गांधी परिवार का कोई सदस्य, और वो सदस्य Priyanka Gandhi और Rahul Gandhi हो सकते हैं, इसके संकेत मिल रहे हैं। समाजवादी पार्टी से इस बात को लेकर दबाव भी है कि आपको वहां से चुनाव लड़ना चाहिए।
जी।
बताइए।
मतलब अब बेसिकली सर अगर इन दो सीटों पे बात बन गई है, bjp के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि जैसे Rae Bareli की आपने बात कर ली या फिर आप बृजभूषण शरण सिंह की सीट को देख लें, मतलब bjp भी कहीं ना कहीं इन सीटों पे या फिर चुनाव में उम्मीदवारों की घोषणा पे या फिर पार्टी के अंदर लड़ाई की भी खबरें आ रही हैं। बृजभूषण शरण सिंह की सीट पे अभी तक उम्मीदवार की घोषणा नहीं हुई है।
देखिए, आप जो जो पूछना चाह रहे हैं उससे जो निहितार्थ मैं निकालता हूं कि bjp भी क्या टू माइंड्स में है, कैसे इनको दे ना दे।
हम्म कैसे?
कैसरगंज का आपने नाम लिया, बृजभूषण शरण सिंह को दे ना दे, मिलेगा नहीं मिलेगा।
हम्म
देखिए, फूक फूक कर कदम रख, रख रही है BJP.
bjp.
BJP master strategist के तौर पे काम करती है, वो कोई कदम ऐसा नहीं उठाना चाहती इससे गड़बड़ हो जाए, वो ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाते।
बहुत केयरफुली, बहुत क्राफ्टेड तरीके से bjp ने इस uttar pradesh की पूरी लड़ाई को और देश में ही इस लड़ाई को मोदी सेंट्रिक बना दिया है। uttar pradesh में खास तौर पे मालूम है नरेंद्र मोदी को कि मोदी की गारंटी चलेगी, मोदी के नाम पे उनके कैंडिडेट जीत कर आएंगे, तो वो मोदी सेंट्रिक करना चाहते हैं पूरे uttar pradesh के चुनाव को।
जी।
विपक्ष जो है, इंडिया ब्लॉक जो है, वो कैंडिडेट सेंट्रिक करना चाहता है इस पूरे चुनाव को। uttar pradesh एक स्ट्रांग होल्ड है bjp का,
जी,
एन डी ए का, खासतौर पे bjp का। तो वो मोदी को केंद्र में रखकर सारा प्रचार कर रहे हैं कि आप यहां से कैंडिडेट को नहीं मोदी को जिताकर भेज रहे हैं। और इंडिया ब्लॉक ने बहुत करीने से कुछ प्लान किया है कि हम आराम से कैंपेन में जाएंगे, will not hurry into it, क्योंकि रिसोर्सेज के मामले में, संगठन के मामले में हम bjp का मुकाबला नहीं कर सकते।
जी।
तो उन्होंने कुछ चीजें तय की हैं। अब मैं एक एक करके, अगर आप uttar pradesh की बात कर रहे हैं तो मैं कुछ सीटें देख रहा था कि जहां पे बहुत
क्लोज फाइट,
ताकत के साथ इंडिया ब्लॉक चुनाव लड़ रहा है, जो वो सीट जीत भी सकते हैं।
India bloc मतलब बेसिकली सपा और Congress
सपा और Congress दोनों की बात कर रहा हूं। तो कुछ सीटें मैं लिखता हूं अपने दर्शकों के लिए कि इन सीटों पे कांटे का मुकाबला होगा। आप आप याद करिए, तिहत्तर सीटें दो हज़ार चौदह में, पैंसठ सीटें
उन्नीस में
उन्नीस में, चौसठ। क्या उसके नीचे जाने की गुंजाइश है?
और नीचे आए कोशिश
क्योंकि कहा यह जा रहा था चुनाव के पहले कि अस्सी में पता नहीं इस बार तो Rae Bareli भी नसीब होगी कि नहीं Congress को, आजमगढ़ भी हार चुके, मैनपुरी में कड़ा मुकाबला हो जाएगा, तो पता नहीं अस्सी में अस्सी तो नहीं होगा।
होगा ही नहीं होगा।
जो आज की तारीख में मेरी रीडिंग है और जिन लोगों से फीडबैक के साथ मैं बात कर रहा हूं, तो मैं एक एक करके सीट लिखता हूं। हां, कुछ एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में बताऊंगा कि वहां वहां इंडिया ब्लॉक ताकतवर स्थिति में क्यों है या चुनाव बहुत कांटे का मुकाबला वहां क्यों हो सकता है।
जी।
पहला
Amethi,
Amethi, दूसरा Rae Bareli, तीसरा आजमगढ़। आजमगढ़ से आपको बता दूं, आपको याद होगा धर्मेंद्र यादव चुनाव मैदान में थे। पिछली बार गुड्डू जमाली बीएसपी से खड़े हो गए थे, उन्होंने बहुत सारी वोटों का नुकसान किया था और धर्मेंद्र यादव चुनाव हार गए। वहां से दिनेश चंद्र निरहुआ, जिनको बोलते हैं भोजपुरी स्टार है, वो bjp बहुत समय के बाद वो आजमगढ़ सीट जीतने में कामयाब हो गई, लेकिन धर्मेंद्र प्रधान वहां फिर से है और गुड्डू जमाली को समाजवादी पार्टी में ले लिया गया है आशुकेश।
हाँ, ले लिया गया।
तो आजमगढ़ सीट बहुत मजबूती से समाजवादी पार्टी लड़ रही है। चौथा गाजीपुर। गाजीपुर के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, हाल की जो घटना हुई है उसने भी गाजीपुर को एक पुश दिया है और गाजीपुर पहले से भी स्ट्रांग सीट रही है।
सेंटर
गाजीपुर से पिछली बार भी बसपा की सीट से मुख्तार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी यहां से चुनाव जीते थे, तो गाजीपुर। पांचवा बदायूं। बदायूं सीट से समाजवादी पार्टी जीतती रही है। बदायूं सीट से उन्होंने शिवपाल यादव को चुनाव मैदान में उतारा था, हो सकता है उनके बेटे चुनाव मैदान में उतरे, तो बदायूं सीट वो अच्छे से लड़ रहे हैं। छठा मैनपुरी। मैनपुरी अभी समाजवादी पार्टी की सीट है। नेताजी के नाम से मशहूर मुलायम सिंह यादव की बहू Akhilesh Yadav की पत्नी वहां से सांसद है, वो सीट वो सीट मजबूती से लड़ रही है इंडिया ब्लॉक।
डिम्पल यादव,
कैराना, कैराना में पोलराइज करने की बहुत कोशिश हो रही है, लेकिन इकरा हसन वहां से अच्छा चुनाव लड़ रही है। अभी वहां से bjp के सांसद है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि इस बार समाजवादी पार्टी वहां अच्छी अच्छे मुकाबले में है और क्षत्रिय वोट बैंक जो है उसको संभालने की कोशिश हो रही है। yogi adityanath उस काम में लगे हैं, लेकिन वो उनकी कुछ नाराजगी bjp से है और उसका असर कैराना में पड़ सकता है। आठवां सहारनपुर। सहारनपुर में हमेशा इस बात का खतरा होता है कि पोलराइज न हो जाए। इमरान मसूद वहां से कैंडिडेट हैं और वहां भी क्षत्रियों की कई पंचायत हुई है और उस पंचायत में इमरान मसूद गए हैं। उन्होंने रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए, ये उनके बीच जाकर कहा है। वो एक स्ट्रांग कैंडिडेट है, लेकिन बार बार कहता हूं कि वहां पोलराइज हो जाने का खतरा हमेशा होता है और वो एक एज देता है bjp को, लेकिन इस बार वहां भी एक क्षत्रिय वोट बैंक जो है वो डिसाइसिव हो सकता है। नौ मैं वापस जाता हूं उसी इलाके में, घोसी। घोसी एक अच्छी सीट है, वहां से राजीव राय चुनाव मैदान में है, वो सीट मजबूती से लड़ रही है समाजवादी पार्टी। बस्ती, बस्ती पिछली दो बार से bjp जीत रही है, लेकिन पिछले चुनाव में चार विधानसभा सीट बस्ती में bjp हार गई थी, तो बस्ती में अच्छा मुकाबला है ऐसा इस बार बताया जा रहा है। ग्यारहवीं सीट मैं आपको लिख के दूं जौनपुर। जौनपुर इसलिए क्योंकि यहां से एक ठाकुर उम्मीदवार को कृपाशंकर सिंह, जो Congress में हुआ करते थे, उन्होंने महाराष्ट्र की राजनीति की है, वो uttar pradesh भेजे गए हैं, जौनपुर से उनको उम्मीदवार बनाया गया है। वहां एक factor, local factor Dhananjay Singh का है, अभी तो वो जेल में है, लेकिन धनंजय सिंह का अपना एक वोट बैंक है। अगर उन्होंने उस ठाकुर वोट बैंक से नुकसान पहुंचाया तो पिछली बार भी वहां से बसपा का कैंडिडेट जीता था। तो जौनपुर एक ऐसी सीट है जो bjp के लिए परेशानी का सबब बन सकती है। मछली शहर ऐसी एक सीट है जहां फाइट है। तेरहवीं सीट का नाम लिखूं अंबेडकर नगर। फिर इधर आ जाइए बरेली। बरेली आपको मालूम है संतोष गंगवार वहां से उम्मीदवार हुआ करते थे, उनका टिकट कटा है, कुछ नाराजगी है, नाराजगी की खबरें लगातार आ रही हैं, bjp उसको समेटने की कोशिश कर रही है, लेकिन हो सकता है कि बरेली मुश्किल में डाले bjp को। डुमरियागंज एक सीट है, थोड़ा टॉपसी टर्वी है, कभी मैं वेस्टर्न यूपी में आता हूं फिर वापस चला आता हूं, लेकिन सीट्स जैसे जैसे याद आ रही है वैसे मैं लिख रहा हूं। सोलहवीं सीट आप मुजफ्फरनगर, ये मजबूत सीट है bjp की, लेकिन हाल के दिनों में और एक आध दो दिन में आप देखें जिस तरीके से संगीत सोम ओपनली खुलेआम अपने ही कैंडिडेट के खिलाफ बोल रहे हैं, उससे एक मैसेज ऐसा गया है कि डिफरेंसेस हैं, और वहां जो हरेंद्र मलिक है समाजवादी पार्टी के, वो मजबूत उम्मीदवार हैं, तो वहां आ, कुछ गुंजाइश ऐसी बन सकती है कि वो कुछ उलटफेर कर सके।
खिलाफ बोल रहे हैं
लेकिन मैं फिर से कहता हूं, एक मजबूत सीट जरूर है उनकी। एक सीट और है जो जिसपे निगाहें होंगी लोगों की, लेकिन वहां लड़ाई ठीक है, वो पीलीभीत है। पीलीभीत इसलिए लोग नजर गड़ा के देख रहे हैं पीलीभीत को क्योंकि वरुण गांधी का टिकट वहां से काटा गया है।
जी,
वरुण गांधी क्या कुछ अंदर खाने कुछ इन्फ्लुएंस करते हैं अपने वोटर्स को?
अभी तक तो शांत।
अभी तक वो शांत बैठे हैं, लेकिन राजनीति में इतनी शांति से कोई बैठता नहीं है।
हम्म
वो तूफान के पहले का एक सन्नाटा हो सकता है, अंदर अंदर हो सकता है कुछ कोशिश हो रही हो। क्या वो चुपचाप बैठेंगे? क्या वो इसलिए बैठेंगे क्योंकि सुल्तानपुर से उनकी मां उम्मीदवार हैं? वो नहीं चाहेंगे bjp के खिलाफ बोलना, लेकिन ओपनली bjp के खिलाफ बोलना और कुछ ऐसा अपने समर्थकों के बीच संदेश देना कि वहां से जितिन प्रसाद, जो जितेंद्र प्रसाद के बेटे हैं, अभी सरकार में मंत्री हैं uttar pradesh सरकार में, उनको उतारा गया है, तो पीलीभीत पे भी निगाहें लोगों की हैं। तो करीब डेढ़ दर्जन ऐसी सीटें हैं जिनके बारे में मैंने बताया। मैं फिर से बता दूं, Amethi, Rae Bareli, आजमगढ़, गाजीपुर, बदायूं, मैनपुरी, कैराना, सहारनपुर, घोसी, बस्ती, जौनपुर, मछली शहर, अंबेडकर नगर, बरेली, डुमरियागंज, मुजफ्फरनगर, पीलीभीत, कुछ ऐसी सीटें हैं जहां लड़ाई हो सकती है। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि ये केक वॉक है bjp के लिए क्योंकि अस्सी की अस्सी वो जीतेगी, मुझे लगता है कि जब कॉन्टेस्ट होगा और इंडिया ब्लॉक अगर कैंडिडेट पे उतारने में कामयाब रहा पूरी लड़ाई को, तो वहां कुछ गड़बड़ हो सकती है।
फोकस।
मैं कुछ और चीजें आपको बता दूं कि मैं जैसे आश्चर्य हो सकता है आपको कि Congress की तरफ से सबसे ज्यादा डिमांड किसकी हो सकती है uttar pradesh में, आप कहेंगे Rahul Gandhi की होगी, लेकिन रोड शो की डिमांड वेस्टर्न यूपी से सबसे ज्यादा Priyanka Gandhi की है। दूसरे नंबर पे पूछे कि अच्छा Priyanka Gandhi पहले नंबर पे है तो दूसरे नंबर पे खड़गे साहब होंगे, दूसरे नंबर पे Rahul Gandhi होंगे, पहले नंबर पे नहीं तो Rahul Gandhi नहीं है, दूसरे नंबर पे भी नहीं है,
हम्म दूसरे दूसरे नंबर पे भी, तो फिर दूसरे नंबर पे कौन है?
सचिन पायलट है। कई इलाकों में गुर्जर वोट बहुत बहुतायत में है, तो सचिन पायलट वो यंग है, वो आर्टिकुलेट है, वो गुजरों के नेता के तौर पे एस्टैब्लिश हो रहे हैं, एस्टैब्लिश किए जा रहे हैं Congress को द्वारा, तो कहा जा रहा है कि सचिन पायलट इस इलाके में घूमे तो फायदा हो सकता है।
ओके, हाँ,
तो ये तमाम चीजें ऐसी चल रही हैं Congress और समाजवादी पार्टी की तरफ से कि एक साइलेंट कैंपेन हो, बहुत अग्रेसिव ना हो, क्योंकि अग्रेसिव कैंपेनिंग कैंपेनिंग में आप bjp को नहीं पछाड़ सकते, तो साइलेंट कैंपेन हो, टैक्टफुली किया जाए, समय पे किया जाए और सारी लड़ाई को जो कैंडिडेट है उन पे फोकस किया जाए।
हम्म कैंडिडेट फोकस किया।
नरेंद्र मोदी सेंट्रिक पूरे कैंपेन को जो bjp बनाना चाहती है उसकी हवा निकाली जाए, कैंडिडेट पे आया जाए, तो ये कोशिश है।
लेकिन सर लास्ट मेरा सवाल ये भी रहेगा कि आपने बोला साइलेंट कैंपेन होनी चाहिए, ठीक है साइलेंट कैंपेन होनी चाहिए, लेकिन आप इतने बड़े ब्लॉक हो, अब यूपी में गठबंधन हो गया है, इंडिया गठबंधन है, तो इलेक्शंस में कितने ही टाइम रह गए हैं आपको गिन के फर्स्ट फेज के इलेक्शंस पाँच से छः दिन में शुरू हो जाएंगे, तो अब तो एटलीस्ट आपको निकलना चाहिए बाहर। Akhilesh Yadav ना सड़कों पे दिखाई देते हैं, Rahul Gandhi भी कभी कभी कहीं तेलंगाना चले जाते हैं, असम जाने की खबरें आई थी उनकी, एम पी गए थे। तो यूपी जहां अस्सी सीटें हैं वहां पे एटलीस्ट अलग अलग जगहों पे उनको कैंपेनिंग भी तो शुरू करनी चाहिए। अखिलेश यादव
नहीं, वो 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 यही मैं कह रहा था कि अगर दिक्कत नहीं होती, अगर वो बहुत नहीं, रिसोर्सेज की भी दिक्कत है, एक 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 मानसिक स्थिति ऐसी है कि एक बड़े फोर्स से उनका मुकाबला है, तो ऐसे में क्या किया जाए?
रिसोर्सेज की दिक्कत।
तो पहले कैंडिडेट्स के चयन में समय लगा, फिर कैंपेन की स्ट्रैटेजी क्या हो इसमें समय लगा।
हम्म
इस बीच आपने देखा कि जयंत चौधरी से लेकर तमाम लोग, पल्लवी पटेल अलग रास्ता उन्होंने देखा, जयंत चौधरी अलग हो गए, तो इन तमाम चीजों ने विपक्ष को डॉक पे लाके खड़ा किया और bjp को और इंबोल्डन किया।
हम्म
तो ऐसे में पूरी स्ट्रैटेजी बदली है इन्होंने। अब अब आने वाले दिनों में किसी भी दिन आप देखेंगे कि Akhilesh Yadav प्रचार में होंगे। मैंने कहा Rahul Gandhi अपने प्रचार में होंगे, अपने कैंडिडेट्स के लिए प्रचार करेंगे, लेकिन ज्यादा मांग Priyanka Gandhi की है, मैंने बताया, ज्यादा मांग सचिन पायलट की है, ऐसा बताया। कुछ इलाके से खड़गे साहब की डिमांड है, वो भी जाएंगे। तो कोशिश है और ये एक वीक विकेट है।
uttar pradesh
India bloc Uttar Pradesh के लिए वीक, uttar pradesh India bloc के लिए एक वीक विकेट है, एक स्टिकी विकेट है। यहां पे अगर इसमें कुछ और सीटें जोड़ दी जाएं, मैं अगर ध्यान से इसका अध्ययन करूं तो कुछ सीटें और हो सकती है जहां पे वो कैंडिडेट के इर्द गिर्द लड़ाई कर सकते हैं और वहां पे जीत हासिल कर सकते हैं।
चुनाव रहने वाला,
कोशिश इस बात की है।
मतलब छब्बीस अप्रैल को अगर नामांकन की तारीखों की शुरुआत हो रही है Rae Bareli और Amethi में, तो हम ऐसा माने कि आज ग्यारह अप्रैल है, ग्यारह से छब्बीस अप्रैल के बीच में कभी भी इन दोनों सीटों पे नामों के अनाउंसमेंट्स हो सकती।
मैं डेट्स नहीं बता पाऊंगा कि आ, कब नामांकन करेंगे, लेकिन आ, मैंने जो हिंट है, जो राजनीति में जिसको संकेत कहते हैं, वो पकड़ा है और उससे मुझे लगता है कि Amethi से Rahul Gandhi का लड़ना करीब करीब तय है।
मतलब हम्म राय
Rae Bareli में Priyanka Gandhi को अभी मन बनाना है, लेकिन बहुत दबाव गांधी परिवार पे है और Priyanka Gandhi पे है कि उनको Rae Bareli से लड़ना चाहिए, तो शायद वो सकम करेंगी कि Rae Bareli से चुनाव लड़ा जाए।
मतलब बेसिकली Amethi का लगभग लगभग क्लियर है कि Rahul Gandhi वहां पे आएंगे, वहां से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन Rae Bareli पे अभी भी क्वेश्चन मार्क है। लेकिन छब्बीस अप्रैल को दोनों सीटों पे नामांकन भरने की तारीखों की शुरुआत हो जाएगी, यानी ऐसा लगभग मान सकते हैं कि कोई ना कोई कैंडिडेट इन दोनों सीटों पे हमें देखने को मिलेगा। फिलहाल देखते हैं क्या होता है, इलेक्शन बहुत ज़्यादा करीब है, इंडिया गठबंधन uttar pradesh में क्या करता है इस पर भी नजर रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और Follo करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.